नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चेनल में और एक और महत्पूर्ण जानकरी के साथ आज की इस वीडियो में हम एक बार फिर आजीने आप लोगों की सेवा में दोस्तो आज की इस वीडियो में एक ऐसी चीज के बारे में आपको बताया जा रहा है जिसे आप में से अधिकतल लोगों के घर में हर रोज सवेरे के वक्त जरूर यूज में लिया जाता है दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं ब्रेट खाने के नुकसान के बारे में जी आँ दोस्तों ब्रेट खाने के कई नुकसान होते हैं ब्रेट या फिर डबल रोटी ना केवल आज से बलकि सालों से दुनिया भर में खाई जाती है जहां देखो घर में ब्रेकफास्ट के रूप में या घर में पीज़ा बेस या फिर बर्गर में ही ब्रेड खाई जाती है और लोग इसे बड़े चाओं के साथ खाते हैं अगर सुबह breakfast करने का time नहीं है तो freeze में से bread निगा ली उस पर बटल लगाया जेम लगाया और खा गए दोस्तो ब्रेड चाहे जिस रूप में भी खाय जाए वह कई न कई आपके दिल और धिमाग को नुकसान पुचाती है तो चलिए दोस्तो सबसे पहले आपको कुछ क्यूशन का जवाब जरूर दे देते हैं जो इससे related बहुत महत्वपूर्ण क्यूशन होते हैं क्या इससे कोई portion मिलता है दोस्तो चाहे bread किसी भी रंग की हो रूप की हो या फिर आकार की हो या आपके health के लिए काफी नुकसान दायक है ना ही इसमें कोई protein है और ना ही इसमें कोई fiber और vitamin हाँ सफेड bread की जगे आप brown bread खा सकते हैं अब बात करते हैं दूसरे क्यूशन की तरफ दोस्तो high sodium तत्व की मात्रा इसमें अधिक होती है जी हाँ bread में high level का sodium होता है जो blood pressure और heart attack की बिमारी को बढ़ावा देता है अगर आप single है और bread खाकर जिन्दा है तो आपको नहीं पता होगा कि आपके body में कितना salt जमा हो चुका है बात करते हैं इसके कुछ नुकसानों की दोस्तो इसका नुकसान होता है कि यह मोटा पा बढ़ाता है जी हां भले ही bread से थोड़ी सी calorie मिलती हो लेकिन इसे सुबह लेने से शरीर में बहुत ज़्यादा calorie बढ़ जाती है इसे केक या बर्गर के रूप में लेने से इसमें मौझूद एश्ट्रा सोल्ट और सुगर वेट बढ़ाने में मदद करते हैं इसके लावा दोस्तो इसका अगला नुकसान यह है कि इससे पेट की भूग नहीं मिटती है जी हाँ कई लोगों को जब भूग लगती है तो वह ब्राउन ब्रेट की जगे वाइट ब्रेट खाना पसंद करते हैं क्योंकि वह ज़्यादा मेठी होती है लेकिन यह ब्रेट पेट भणने में बिलकुल भी कारगर नहीं है इसमें कार्ब कंटेन्ट जदा होता है और यह पेट भी नहीं भड़ता है बात करते हैं इसके अगले नुकसान की जो कि है ग्लूटेन दोस्तो ब्रेड में बहुत ज़्यादा मात्रा में ग्लूटेन यानि की लिसलिसा पदार्थ होता है जो की सिलिक रोक को अमंत्रित करता है ब्रेड खाने से कई लोगों के पेट खराब हो जाते हैं या ग्लूटेन के कारण होता है हर किसी को ऐसी प्रोब्लम नहीं होती है लेकिन इसका एक साइड इफेक्ट ये भी है दोस्तों बात करते हैं इसके अगले साइड इफेक्ट की जो की है कार्बो हाइडरेट की मात्रा ज्यादा होना जियां, ब्रेड के कई आईटम्स में कार्वॉ हाइड़ेट मिला होता है, शरीर के लिए थोड़ा सा कार्वॉ हाइड़ेट फायदे मंद हता है लेकिन इसकी ज़्यादा मातरा नुकसान दायक होती है, ज्यादा रिफाइंडर कार्वो हाइड़ेट खाने से ब्लड शुगर लेवल हाई और लो होने लगता है जिसे मदू में हार्ट अटेक और ब्रेंड इमेज तक हो सकता है बात करते हैं इसके अगले नुकसान की जो की है पिंपल्स की प्रोब्लम्स को पेदा करना जी हां दोस्तों वाइड ब्रेड में सेचुरेटेड और ट्रांसवेट होता है जो हाई लेवल की मातरा में स्टॉर्च होता है जो दातों में सडन पेदा करता है तो दोस्तों ये थे आपके घर में सुबह के वक्त हर रोज यूज में ली जाने वाली ब्रेड के कुछ नुकसान उमीद करता हैं आपको मेरी ये जानकारी अच्छी लगी होगी अगर आपको वीडियो और जानकारी अच्छी लगती है इस वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दपाएं धन्यवाद दोस्तों